तो आप लोगों ने present indefinite tense complete कर लिया है। अब आप लोग देख रहे हो present continuous tense. हम पढ़ते हैं present continuous tense बहुत ही सरल तरीके से। जैसे आपने प्रेजेंट इंडेफिनिट tense पढ़ लिए हैं वैसे ही बहुत कम समय में हम प्रेजेंट कंटिन्यूअस भी पढ़ेंगे, वो भी ऐसा पढ़ेंगे कि हमेशा के लिए मेरे परफेक्ट हो जाएंगे present continuous tense. अगर जो आप पूरी वीडियो को वॉच करते हो तो आपको present continuous tense बनाने से कोई रोक ही नहीं सकता है। आप बिना कॉपी पेन उठाए प्रेजेंट कंटिन्यूअस के सेंटेंस बोल सकते हो, बना सकते हो, लिख सकते हो। तो आइए देखते हैं, इसको भी समझते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं present continuous tense. इसकी जो पहचान होती है होती है रहा है, रही है, रहे हैं आदि। और इसमें जो हेल्पिंग वर्ब लगेगी is, M, are. Is किसके साथ लगेगा, एम किसके साथ लगेगा, आर किसके साथ लगेगा, इसको बहुत ही ध्यान से समझना है। तो यहाँ जो इज है ये लगेगा आपका सिंगुलर के साथ में, एम जो है ये लगेगा आई के साथ में, और जो आर है ये लगेगा प्लूरल के साथ में। सबसे पहले हम रूल देखते हैं, अफर्मेटिव सकारात्मक रूल देखते हैं। सबसे पहले लिखेंगे सब्जेक्ट, फिर is am are helping verb लिखेंगे, फिर मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे। मेन वर्ब की फॉर्म कौन सी लगेगी, फर्स्ट फॉर्म लगेगी। I N G के साथ में हमेशा कौन सी फॉर्म लगती है, फर्स्ट फॉर्म लगती है। तो I N G के साथ में हमेशा मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही लगती है। तो आइए देखिए यहाँ पे मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर I N G, फिर ऑब्जेक्ट। उसी तरीके से निगेटिव देख लेते हैं। निगेटिव में बस क्या होगा कि नॉट लग जाएगा। इसमें भी सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर हेल्पिंग वर्ब, फिर नॉट, फिर मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर I N G, फिर ऑब्जेक्ट। किसी भी चलते हुए दिखाना है तो वहां पे I N G लगानी पड़ेगी, इसीलिए इसको कहते हैं कंटिन्यूअस। काम मतलब कंटिन्यूअस है, चल रहा है। उसके बाद में हम देखते हैं present continuous tense का interrogative first type. Interrogative first type में क्या होगा, सबसे पहले हम लिखेंगे is M R, फिर लिखेंगे सब्जेक्ट, फिर लिखेंगे मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर लिखेंगे I N G, फिर ऑब्जेक्ट, फिर मार्क ऑफ इंट्रोगेशन। उसी तरीके से इंट्रागेटिव सेकेंड टाइप में कुछ हम चेंजेस नहीं करेंगे, बस इसमें क्या है, सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली लगा देंगे, फिर हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट, फिर मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर I N G, फिर ऑब्जेक्ट, फिर मार्क ऑफ इंट्रोगेशन। कुछ एग्जाम्पल्स की मदद सरल तरीके से present continuous tense को बहुत ही बेहद तरीके से समझते हैं। तो आइए देखिए कुछ एग्जाम्पल्स की मदद से आपके present continuous tense complete कराए जाएं। तो सबसे पहले लिखा है, एक आपका एग्जाम्पल लिखा है, क्या लिखा है, मैं एक निबंध लिख रहा हूं। अब इसमें देखते हैं ये जो सेंटेंस है ये कैसा है। अब इसमें भाई कहीं पे नहीं तो नहीं लिखा है, तो ये निगेटिव नहीं हो सकता है। इसमें ना तो कहीं पर question पूछा जा रहा है, ना तो हम किसी चीज का आंसर दे रहे हैं, तो ये इंट्रागेटिव फर्स्ट टाइप और इंट्रागेटिव सेकेंड टाइप भी नहीं हो सकता है। तो ये कैसा होगा, ये होगा अफर्मेटिव। कैसा सेंटेंस होगा? अफर्मेटिव। तो ये जो वाक्य लिखा है ये अफर्मेटिव लिखा है। इसको हम बनाएंगे बहुत ही सरल तरीके से। तो क्या बनाएंगे, सबसे पहले देखते हैं इसमें सब्जेक्ट देखेंगे। तो सब्जेक्ट कौन है मेरा? मैं। आप लोग इतना होशियार हो चुके हो भाई, मुझे बताने की जरूरत ही नहीं है, आप लोग खुद बताओगे मुझे। तो सबसे पहले लिखा है मैं, मैं की इंग्लिश लिखूंगा आई। उसके बाद में लिखेंगे I am. उसके बाद में देखो कौन सी है, लिखना। लिखना की फर्स्ट फॉर्म क्या होगी? राइट, और राइट के साथ में I N G लगा देंगे, हो जाएगा राइटिंग। उसके बाद में निबंध, निबंध की होती ऐसे, तो लिखेंगे एन एसे। ये आपका सेंटेंस बन चुका है। उसी तरीके से सेम एक दूसरा लिखा है, क्या लिखा है? हम आपस में बातें कर रहे हैं। भाई हम आपस में बातें कर रहे हैं, हम आपसे बातें कर रहे हैं, आप मुझसे बातें करो, आप मुझसे कमेंट पे बातें कीजिए, हम आपसे डायरेक्ट बातें कर। सबसे पहले लिखेंगे वी, हम की, क्या लिखेंगे? वी। उसके बाद में वी जो है ये प्लूरल है, तो हम क्या लिखेंगे? Are. We are talking together. उसी तरीके से तीसरा वाला देखेंगे, ये क्या लिखा? वह अपना काम नहीं कर रही है। भाई वह अपना काम नहीं कर रही, सर को देखती ही नहीं है तो अपना काम कैसे करेगी। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिए और अपना पूरा काम कंप्लीट करिए present continuous tense का। आपके tense इस वीडियो को देखने के बाद में बिल्कुल कंप्लीट हो जाएंगे। तो आप अगर जो अच्छी तरीके से वीडियो वॉच करते हो तो आपके tense एकदम से कंप्लीट हो जाएंगे और अपना काम भी आप पूरा करोगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं इसमें क्या बनाएंगे। ये जो लिखा है ये निगेटिव है, तो निगेटिव है तो इसमें निगेटिव वाला रूल लगाएंगे। सबसे पहले लिखेंगे सब्जेक्ट, तो इसमें सब्जेक्ट क्या है? वह है, तो वह की क्या लिख देंगे? सी is not, उसके बाद में करना, करना की क्या होती? डू, तो डू के साथ में I N G, उसके बाद में work. She is not doing her work, वह अपना काम नहीं कर रही। उसी तरीके से तीसरा बनाएंगे, क्या लिखा? हम पतंग नहीं उड़ा रहे हैं। हम क्यों पतंग उड़ाएंगे? हम तो मिस्टर सर को देख रहे हैं, उनकी वीडियो देख रहे हैं, हम तो पढ़ रहे हैं, tense हम कंप्लीट कर रहे हैं, तो हम पतंग क्यों उड़ाने जाएंगे? पतंग तो फ्री टाइम में उड़ाएंगे, अभी तो हम मिस्टर सर को देख रहे हैं। देखिए बहुत ही ध्यान से और इसको भी बनाइए। तो हम की क्या लिख देंगे? वी, क्या लगाओगे? Are not flying, flying the kite.
तो आप लोग इसको क्या बनाओगे, हम पतंग नहीं उड़ा रहे हैं, we are not flying the kite. उसके बाद में क्या लिखा, क्या वह एक पत्र लिख रहा है, अगर जो वो लिख रही है, सॉरी क्या वह एक पत्र लिख रही है, अगर जो वो पत्र लिख रही तो हम आंसर देंगे यस, अगर जो नहीं लिख रही तो इसका आंसर देंगे नो। तो ये इंट्रागेटिव फर्स्ट टाइप है, तो इसको क्या बनाएंगे, सबसे पहले लिखेंगे हेल्पिंग वर्ब। तो हेल्पिंग वर्ब क्या लिखेंगे, is she writing a letter. उसके बाद में दूसरा वाला बना देंगे, वह दफ्तर क्यों नहीं जा रहा जा रहा है, वह दफ्तर क्यों नहीं जा रही है, इंट्रागेटिव सेकेंड टाइप है। तो इसको क्या बनाएंगे, सबसे पहले W H family, W H family इसमें है क्यों, तो क्यों की मीनिंग लिख देंगे why, why is he not going to office. तो आप लोगों के present continuous tense भी कंप्लीट हो चुके हैं। तो अब देखते हैं प्रेजेंट परफेक्ट tense. तो आप लोगों के present continuous tense complete हो चुके हैं। आप लोगों को एक्सरसाइज हम दे रहे हैं, इसको अपनी कॉपी पे तुरंत करिए। और उसके बाद में हम आगे देखते हैं प्रेजेंट परफेक्ट tense. अब प्रेजेंट परफेक्ट tense आपको देखने के बाद में पढ़ना है present perfect continuous tense. उसमें पढ़ने में बहुत ही आनंद आएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए।